नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज पैंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में कोई खास उपलब्धि इनको दिख नहीं रही है, जीवन बस ऐसा ही चल रहा है, तो ये आगे के विषय में जानना चाहते हैं कि इनका आगे का जीवन कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा कि खराब रहेगा, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। और जीवन पर क्या कुछ उपलब्धियाँ होते हुए नजर आ रही हैं, भाग्योदय मूल रूप से इनका भाग्योदय कब से होगा ये इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंतित ना रहें, आपके इस क्वेश्चंस को मैंने सुन लिया, आप बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, उस विषय पर भी विचार करूंगा और किस कारणवश किस कारणवश आपके जीवन में भाग्योदय नहीं हुआ है उस विषय पर भी मैं विचार करूंगा। तो आइए देखते हैं और समझते हैं। सबसे पहले तो इनके पॉजिटिव वे में मैं बात करूंगा। इनके हाथ पर ना मिस्टीरियस क्रॉस जैसी आकृति बनी हुई है। इस प्रकार की आकृति जातक को धनवान जरूर बनाती है, जातक के जिंदगी पर पैसा जरूर देती है, ना कि तो बात ही नहीं है। अब देख लीजिए आप, ये मस्तिष्क रेखा हो गई, ये हो गई हृदय रेखा। इस बीच में अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको एक क्रॉस जैसी आकृति प्रतीत होगी। यहाँ पर ये क्रॉस जैसी आकृति को हम कहते हैं मिस्टीरियस क्रॉस। ये आपको 101% समझ लो कि 36 वर्ष की आयु के बाद धन लाभ जरूर कराएगा, आपके जीवन में भाग्योदय को जरूर दर्शाएगा। अगर आप अपने जीवन से अभी असंतुष्ट भी हैं, क्योंकि कमाई ना होने की वजह से लोग असंतुष्ट होते हैं, क्योंकि किसी उद्देश्य से कहीं इन्वेस्ट किया, उस उद्देश्य उस इन्वेस्टमेंट का इनको रिटर्न ना मिल पाया, तो उस वजह से ये असंतुष्ट होते हैं। तो किसी भी कारणवश अगर आप असंतुष्ट हैं, आपके जीवन में संतुष्टि नहीं है, तो ये आपको धनवान और धनलाभ कराएगी एक पार्टिकुलर समय के बाद, जो कि 35 वर्ष के बाद की आपकी आयु होगी। तो आप चिंता ना करें। अगर मैं आगे देख लूं और क्या-क्या पॉजिटिविटी है, केवल एक चिन्ह से हम जीवन को जज नहीं करते, ना ही हम इस बात का संबोधन करते हैं कि आप तरक्की करेंगे ही, लेकिन इसके उपरांत भी और बहुत सी चीज़ें इनके हाथ पर अवस्थित है, उस विषय पर भी हम विचार कर लेते हैं। जैसे इनकी सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, आगे बढ़ रही है बहुत आला, और यहाँ पर से एक त्रिभुज, आगे एक और त्रिभुज, एक और त्रिभुज, मतलब तीन तीन त्रिभुज, ये भी कुछ आपके सूर्य रेखा के ही ब्रांचेस है, बहुत ज़बरदस्त। अगर मैं और देख लूँ तो भाग्य रेखा थोड़ी एक समय के बाद धूमिल थी, लेकिन शुरुआती दौर से भाग्य रेखा बड़ी अच्छी थी। और इस भाग्य रेखा पर एक फिश जैसी आकृति का निर्माण था, जो भी जो कि आकस्मिक धनलाभ को बताता है। बाकी दो मुखी जीवन जीवन रेखा इंडिकेट करते यात्राओं को, जीवन पर इस केस में यात्राएं रहती हैं।
तो यहाँ पर 35 वर्ष के बाद भी आपके जीव, आपके सूर्य रेखा पर कुछ त्रिभुज जैसी आकृति है। तो इस प्रकार का त्रिभुज जातक के जीवन में धनलाभ तो जरूर कराता है, जो कि इनके 35 वर्ष के बाद अवस्थित है। अगर आपके किसी व्यक्ति के हाथ पर अवस्थित होगी तो आपके जीवन पर भी इसके रिगार्डिंग धनलाभ होगा, पैसे आएंगे, ये एकदम श्योर है, एकदम श्योर है। अगर मैं और देख लूँ और क्या क्या चीज़ें पॉजिटिव वे में, तो एक पार्टिकुलर समय के बाद जीवन रेखा पर प्रगति की भी रेखा है। और राहु रेखा की वजह से आप जीवन पर समस्याओं में पड़ते हैं। राहु रेखा की वजह से आपके जीवन पर अनसर्टेनिटी बनी रहती है, लेकिन इसका ये बिल्कुल भी अर्थ नहीं है कि आपके जीवन पर तरक्की नहीं हो, इसका ये बिल्कुल अर्थ नहीं है। तो आपकी भी लाइफ में भाग्योदय होगी, तरक्की होगी, जीवन पर पैसे आएंगे और आप बहुत संतुष्ट रहेंगे अपने लाइफ से, ये कंफर्म है, ये एकदम कंफर्म है। तो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी। अब वो नेगेटिविटी क्या था जिस कारण बस इनके जीवन पर ये समस्याओं का सामना इनको करना पड़ा है, तो उस नेगेटिव चीज़ को भी हम देख लेते हैं। अब नेगेटिविटी में ना अगर आप गौर करेंगे तो ये कंप्लीट लाइफ लाइन है। इस लाइफ लाइन पर ना आपको ये रेखाएं नजर आ रही होंगी, इसको हम कहते हैं राहु रेखा, ऑब्स्टेकल की रेखा। ये जातक के स्वास्थ्य को भी गड़बड़ रखती है, ये जातक के स्वास्थ्य को भी गड़बड़ रखती है पहला। दूसरा, इसके रिगार्डिंग जातक के जीवन में नाना प्रकार की समस्याएं आती रहती हैं। अब कोई करियर में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, बहुत प्रयास कर रहे हैं, वो नहीं बढ़ पा रहे हैं। कोई अच्छे मुकाम पर पहुंच चुके हैं लेकिन उनको ग्रोथ नहीं मिल पा रहा है, ये वाली बात भी होती है। और तीसरा महत्वपूर्ण बात इसमें क्या होता है ना, जातक अनस्टेबल रहते हैं। जातक के जीवन पर क्या हो रहा होता है ये इनको पता नहीं होता है, ये ये समझ नहीं पाते हैं। तो बस अब आप आज समझ लीजिए, जान लीजिए, महसूस कर लीजिए कि आपके जीवन में भी तरक्की होनी है और बहुत गजब होनी है। केवल तरक्की ही नहीं होनी है, बहुत गजब तरक्की होनी है, क्योंकि एक समय के बाद प्रगति की रेखा है। तो अभी आपके मैं जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम क्लियर कर देते हैं। तो ये आपकी हो गई माइंड रेखा, ये होगी आपकी जीवन रेखा। इंडिपेंडेंट वैसे आप हो गए हैं, कुछ कुछ करना वरना शुरू कर दिया होगा आपने अर्ली एज से। बाकी बचपन में कुछ ट्रायंगल्स थे जो नेगेटिव चीज़ को दूर कर रहे थे। जीवन रेखा बेहतर थी, एक दिक्कत के योग थे लगभग आपके 20-22 वर्ष के आसपास, यहाँ पर एक दिक्कत मुझे महसूस हो रहा था। फिर एक लगभग आपके 26वें वर्ष में दिक्कत था, फिर एक लगभग आपके 30 वर्ष के आसपास तरक्की का योग थे, फिर 32 में दिक्कत था, 33 में भी तरक्की का योग थे, कुछ अपॉर्चुनिटी मिली, फिर लगभग 34 में दिक्कत, 35 में दिक्कत, 36, 36 तक तो दिक्कत है, लेकिन 36 वर्ष की आयु के बाद आपके जीवन रेखा पर ये प्रगति की रेखा, ये तरक्की की रेखा कंटिन्यू है, कंटिन्यू है। ये कब तक है? 36 से लेकर लगभग आपके 50 एक साल की आयु तक है। मतलब 50 साल तक आप जीवन में तरक्की को प्राप्त करने वाले हैं, प्रगति को प्राप्त करने वाले हैं। 50 के बाद लाइफ लाइन स्मूथ हो रही है। उसके बाद जीवन रेखा की बनावट इस प्रकार से है, दो मुखी जीवन रेखा, यात्राएं रहेंगी जीवन पर इस केस में, इस केस में यात्राएं रहेंगी ना कि तो बात ही नहीं है।
अगर आगे और चीज़ों को मैं देख लूँ, आपका मंगल रेखा ठीक ठाक है, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत ख़राब भी नहीं, तो खैर खैर उससे कोई खास दिक्कत नहीं होता। लग्जूरियस लाइफ के योग है वो तो रहेगा, चाहे पैसा कमाओ अथवा ना कमाओ, अच्छे परिवार से हैं। बाकी ये मनी मैनेजमेंट की रेखा है। अब ऐसे व्यक्ति अगर शुक्र से जुड़ा हुआ कार्य कर ले, शुक्र क्षेत्र से जुड़ा हुआ कार्य कर ले, जो कि कपड़ों का, बुटीक का, आर्टिफिशियल ज्वेलरी का, लग्जूरियस आइटम का कार्य होता है, मूल रूप से कह सकते हैं कि खाने पीने से जुड़ा हुआ का भी कार्य होता है, तो आपको बेनिफिट होगा। शुरुआती दौर में स्ट्रेस, पारिवारिक स्ट्रेस, मानसिक तनाव इस केस में रहेगी, डेफिनेटली रहेगी। बाकी आपका वैसा शुक्र देखा जाए तो बहुत कंफर्टेबल दिख रहा है मुझे, बहुत ही अच्छी स्थिति में दिख रहा है। इस प्रकार की स्थिति आपको धनवान बनाने के लिए ज़रूर कारगर मानी जाती है, आपको धन देने के लिए ज़रूर कारगर मानी जाती है। इसके उपरांत अगर मैं देखूं तो कुछ स्ट्रेस की रेखा, अब स्ट्रेस की रेखा जब आपका खराब समय चल रहा होता है ना, तब भी आपके हाथ पर आ जाता है। अगर आपको तरक्की नहीं मिल पा रही है, अगर आपके जीवन पर दिक्कतें आ रही हैं, तभी भी एक स्ट्रेस आपको महसूस होता है और एक स्ट्रेस की रेखा आपके हाथ पर अवस्थित हो जाती है। तो खैर वो भी ठीक ठीक है, चलता रहता है। अब समय अच्छा आएगा तो चीज़ें ठीक भी रहेंगी। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहती ही रहती है। चलो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी क्वेश्चंस। अभी इनके अतली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो यहाँ पर से आ गया ये स्क्वायर स्पाम। प्लैनेट्स अच्छे हैं तो वही वाली बात है, गद्देदार है, कंफर्टेबल लाइफ तो रहती है। कंफर्टेबिलिटी में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवाकृति जय भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी, बढ़िया ही थंब है तो व्यक्तित्व शानदार ही होता है। समझदार है, समझदारी से कार्य करते हैं। बाकी फिंगर पर खरी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं आप, ये टेंड कर रही अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बता रही है, सूर्य फिंगर हिम्मत को दिखा रही है, बुध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल। फिंगर लंबे खड़े हैं तो अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छा वाक पटुता होता ही होता है। क्योंकि बुध फिंगर भी अच्छी है तो बोल भी अच्छा लेते हैं आप। बृहस्पति ठीक है, बहुत गड़बड़ भी नहीं, अच्छा ही है। परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं, नो डाउट। बाद बाकी माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, दिमाग के तेज़ है, बस अपनी तेज़ी को लगाना है, क्योंकि जब थोड़ी माइंड रेखा मोटी हो जाए ना तो ऐसे व्यक्ति थोड़े आलसी प्रवृत्ति के भी होते हैं, तो आलस्य नहीं करना है। इसके उपरांत देखा जाए तो ये कुछ आपके इमोशनल लाइन, सामान्य भावुकता, आगे के हृदय रेखा भी ठीक ही है, तो माइंड रेखा हृदय रेखा ठीक हो तो इंसान से समझदारी का उम्मीद किया जा सकता है। छत्तीस वर्ष के बाद या छत्तीस वर्ष से आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा। भाग्य रेखा भी ठीक स्थिति में दिख रही है और कुछ घर से दूर या फिर हो सकता है विदेश की यात्राएं भी आपके जीवन पर हों, यहाँ से दबाव है तो मेहनती भी है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है आपकी। ये एक दिख रहा है त्रिभुज, बहुत बढ़िया त्रिभुज, एक और त्रिभुज दिख रहा है, यहाँ भी एक और दिख रहा है, बढ़िया है।
बाकी ये सब भी आपकी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि बड़ी कमाल है। ये यहाँ पर बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करने की स्थिति है ही। बाकी दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक तो आप हैं। मंगल आपका अच्छा हो तो आप एनर्जी से लबालब भरे होते हैं और ऐसे व्यक्ति, जो व्यक्ति एनर्जेटिक है, जो व्यक्ति पराक्रमी है, वो अपने जीवन जीवन पर अच्छे मुकाम पर ज़रूर जाते हैं, क्योंकि आपका एनर्जी और पराक्रम आपके कामयाबी को भी दर्शाता है। सूर्य रेखा वैसे बड़ी है, टैलेंटेड है, गुणी है, कार्य कर सकते हैं, नो डाउट। बुद्ध रेखा कम विजिबल है तो व्यापार में वैसे भी स्टेबिलिटी मुझे दिख नहीं रही है। बाकी ये भाग्य रेखा ठीक समझ लो आप, बाकी दो मुखी जीवन रेखा अच्छी बता रही है। चंद्रमा अच्छा है, जीवन पर पैसे की फ्लो बनी रहती है, नो डाउट। चंद्रमा प्रबलतम स्थिति में ही दिख रहा है तो इस प्रकार की स्थिति हो तो चंद्रमा से जुड़ा हुआ भी कार्य कर सकते हैं। हालांकि छोटी छोटी बुद्ध रेखाएं हैं, लेकिन बहुत सार्थक ना होने की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर दिखती है। प्रॉब्लम्स इस केस में हो सकती है कि ऐसे व्यक्ति को ऐसा प्रतीत होगा कि व्यापार कोई खास चल नहीं रहा, लेकिन भाग्योदय जरूर होगा, आने वाले समय में होगा। तो ये था इनके हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।